हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to our channel m.a recipes. और आज मैं आपके लिए लाई हूँ स्पेशल DAHI BHALLA MASALA। आप ये मसाला अपने दही भल्लों में डालेंगे तो आपके दही भल्ले बहुत ज़बरदस्त बन जाएंगे। तो ये है मेरे इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले मैंने लिया है इसमें ज़ीरा। ये जो आप चम्मच का साइज़ देख रहे हैं, इस चम्मच के अकॉर्डिंग मैंने ये दो चम्मच ज़ीरा लिया है। और ये है कोरिएंडर सीड यानी धनिया के बीज
लिए हैं दो चम्मच और ये है काला नमक। काला नमक लिया है आधा चम्मच।
और ये है वाइट सॉल्ट सफ़ेद नमक, ये मैंने लिया है एक चौथाई चम्मच। और ये है काली मिर्च, ये मैंने लिए हैं आधी चम्मच। और ये है ड्राई रेड चिलीज़, ये मैंने ली है दस सूखी लाल मिर्चें। तो हमें इन मसालों को रोस्ट करना है। आप इसे पैन में डाल लीजिए। ज़ीरा, धनिया, काली मिर्च और जो है हमारा लाल मिर्च, लाल मिर्च की डंडियाँ तोड़ लीजिएगा। ये मसाला जो है रोस्ट होता है, रोस्ट होने के बाद इसका फ्लेवर और खुल के आ जाता है और आप इसे अपने दही भल्लों में डालेंगे तो बिल्कुल ज़बरदस्त टेस्ट करेंगे। बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छे दही भल्ले बनकर आएंगे। जैसे बाज़ार का मसाला डलता है उससे भी अच्छा, मतलब मैं आपको secret recipe दे रही हूँ ये मसाले की, बहुत ज़बरदस्त है ये, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसी तरह से जिस क्वांटिटी में मैंने लिया है। तो अब ये मैंने रोस्ट कर रही हूँ। हमें इनको बिल्कुल लाइट रोस्ट करना है जिससे इसका फ्लेवर जो है और खुल जाए इन मसालों का। रोस्ट के बाद मसाले बहुत अच्छे फ्लेवर देते हैं। देखिए इस तरह से पैन को हिलाते रहिए ताकि जो मसाले हैं वो कहीं बराबर से रोस्ट हों। चम्मच चला लीजिए, ये देखिए। और अब मैं अपनी गैस बंद कर रही हूँ क्योंकि जो मेरे मसाले हैं वो अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। एक बार मैंने इसको टॉस करा, ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं मसाले रोस्ट होके, बिल्कुल कड़क हो जाते हैं। और अब हम इन्हें थोड़ा सा ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। मैं इसे अपने ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ और ये देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। थोड़ा सा दरदरा रखा है इसे मैंने। और नमक, अब मैं इसमें नमक मिला रही हूँ, जो मैंने नमक की क्वांटिटी आपको बताई थी, वाइट सॉल्ट और ब्लैक सॉल्ट। और ये है हींग। हींग हमें लेनी है एक चुटकी के बराबर, थोड़ी सी। हींग का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें और हींग जो है हमारे पेट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है, तो हमें हींग जो है अपने डाइट में एक बार ज़रूर शामिल करनी चाहिए, स्नैक्स वगैरह में ख़ास तौर पे। तो ये मैंने ग्राइंड कर लिए हैं अपने मसाले और इसे मैं अब अपनी कटोरी में निकाल लूँगी। आप चाहें तो ये मसाले काफ़ी टाइम तक रख सकते हैं, चल जाएंगे। और आप जब भी दही भल्ले बनाएं उसमें ज़रूर डालें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching. Bye bye, see you again.